I hope बेटा आप सब अच्छे होंगे। आज हम सब Class 10th Science M.C.Q बेटा लेकर प्रेजेंट हैं चैप्टर 6 का लाइफ प्रोसेस, जो कि हमारा क्वेश्चन है बेटा एमसीक्यू 30 क्वेश्चंस हैं, टॉप 30 क्वेश्चंस हैं। आइए बेटा फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following has the longest small intestine. First option बेटा कॉर्निवोर्स, सेकंड ऑप्शन बेटा ओमनीवोर्स, थर्ड ऑप्शन बेटा हर्बीवोर्स, फोर्थ ऑप्शन बेटा डी ऑटोट्रोफ्स। तो क्या करा बेटा, which organism has longest small intestines, तो इसमें बेटा option C is the right answer है बेटा, herbivores has a longest small intestine. ठीक है बेटे, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है the length of small intestine in human adult is about. बेटा फर्स्ट ऑप्शन है 4.5 मीटर, सेकंड ऑप्शन है 1.5 मीटर, सी ऑप्शन बेटा 3.5 मीटर, डी ऑप्शन 6.5 मीटर। बेटा जो ह्यूमन एडल्ट में जो स्मॉल इंटेस्टाइन की बेटा लेंथ होती है ना बेटा, वो 6.5 मीटर होती है, तो इसलिए ऑप्शन डी ऑप्शन राइट है। ठीक है बेटे, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, थर्ड क्वेश्चन बेटा, the process of digestion of food in human begins in. बेटा जो हमारे ह्यूमन बॉडी में जो डाइजेशन प्रोसेस बिगिंस कहाँ होता है बेटा, नंबर ए ऑप्शन है स्टोमच, बी ऑप्शन बेटा फूड पाइप, सी ऑप्शन है माउथ, डी ऑप्शन स्मॉल इंटेस्टाइन। बेटा सबसे पहले ह्यूमंस में जो बिगिन होती है बेटा डाइजेशन का ना प्रोसेस का बेटा, वो माउथ में होता है, क्योंकि बेटा हम माउथ में ही भोजन लेते हैं और सबसे पहले माउथ में ही बेटा कार्बोहाइड्रेट्स का जो का डाइजेशन होता है। ठीक है बेटे, तो फर्स्ट हमारा जो है ऑप्शन सी ही माउथ राइट ऑप्शन है। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, the process of digestion in humans completed. बेटा जो ह्यूमन बॉडी है उसमें जो डाइजेशन प्रोसेस है कंप्लीट कहाँ होता है बेटा, आइए देखते हैं बेटा। नंबर ए ऑप्शन ओस्फेगस, बेटा ओस्फेगस में कोई प्रोसेस नहीं होता डाइजेशन का। स्मॉल इंटेस्टाइन, यस बेटा स्मॉल इंटेस्टाइन में जो होता है वो कंप्लीट डाइजेशन प्रोसेस होता है। ठीक है बेटे, तो option B is the right answer. ठीक है बेटे, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, the human digestive system biles is secreted by. तो बेटा हमारे जो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम है बाइल जूस को सीक्रेट कौन करता है बेटा, इसको बाइल जूस को सीक्रेट कौन करता है। ठीक है, तो आइए बेटे बेटा ऑप्शन हमारा A pancreas, option B liver, option C kidney, option A stomach. नहीं बेटा, option B is the right answer. जो डाइजेस्टिव प्रोसेस में जो बाइल जो करता है बेटा सीक्रेट्स, वो लीवर सीक्रेट्स करता है। ठीक है बेटे, इसलिए अपना ऑप्शन बी राइट है।
आइए बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? The autotrophic mode of nutrition requires. जो बेटा ऑटोट्रोपिक्स हैं ऑर्गेनिज्म, उनका जो न्यूट्रिशन का मूड क्या है बेटा, आइए देखते हैं उन्हें क्या क्या चाहिए। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर बेटा, B chlorophyll, C sunlight, D all of the these. बेटा हम जानते हैं जो ऑटोट्रोप्स होते हैं ना, जब वो अपना भोजन बनाते हैं तो उन्हें कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए बेटा, पानी भी चाहिए, क्लोरोफिल भी की प्रेजेंट में और सनलाइट प्रेजेंट में अपना भोजन न्यूट्रिशन बनाते हैं। इसलिए बेटा ऑप्शन डी इज अपना राइट आंसर होगा, ऑल ऑफ दीज. ओके बेटा, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर सेवन है बेटा, where are protein first digested in alimentary canal. तो बेटा एलिमेंट्री कैनाल में जो हमारा डाइजेशन सिस्टम में सबसे पहले प्रोटीन डाइजेस्ट कहाँ पर होता है? तो आइए बेटा देखते हैं option. First option A small intestine, option B oesophagus, option, option C बेटा माउथ, ठीक है बेटे, और ऑप्शन आपका डी बेटा स्टमच। तो बेटा आइए देखते हैं कि स्मॉल इंटेस्टाइन बेटा हमारा कंप्लीट डाइजेशन है, ओस्फेगस में कोई डाइजेशन नहीं होता बेटा। माउथ में हमारा जो होता है का कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट होता है बेटा, तो इसका मतलब बेटा प्रोटीन जो डाइजेस्ट होता है बेटा ना, वो ऑप्शन डी स्टमच में डाइजेस्ट होता है। फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन क्या बेटा, स्टमच में डाइजेस्ट होता है। ओके बेटा, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आठ एट है। एट क्या बेटा, the internal energy cellular energy reserve in autotrophs. बेटा जो इंटरनल एनर्जी जो होती है हमारी, जो रिजर्व करते हैं ना ऑटोट्रोप्स, ठीक है बेटा, वो कहाँ पर करते हैं, किस रूप में करते हैं एनर्जी को, सेलुलर एनर्जी को बेटा, प्रोटीन के रूप में, फैटी एसिड के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में, नहीं बेटा ये डी स्टार्च के रूप में कलेक्ट करते हैं, रिजर्व करते हैं। किसके बेटा, ऑप्शन डी स्टार्च के रूप में एनर्जी को वो इंटरनल एनर्जी को क्या करते हैं, रिजर्व करते हैं, किसमें, ऑटोट्रोप्स में। ओके बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है बेटा, the opening and closing of the stomata pores depends upon. जो बेटा हमारा लीव्स में स्टोमेटा पाया जाता है ना बेटा, जो गैसियन एक्सचेंज करता है तो ओपन और क्लोज होता है बेटा। ओपन और क्लोज किसके कारण से होता है, आइए बेटा देखते हैं। पहला ऑप्शन अपना है ऑक्सीजन, दूसरा ऑप्शन है वाटर बेटा वाटर इन गार्ड सेल, तीसरा ऑप्शन है बेटा टेम्परेचर, फोर्थ ऑप्शन डी बेटा concentration of carbon dioxide in stomata. बेटा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी जो बेटा वो वाटर, वाटर और गार्ड सेल के कारण से वह जो होते ओपन और क्लोज होते हैं। ठीक है बेटे, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, the first enzymes to mix with food in the digestive tract. बेटा हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, ट्रैक मीन्स होता है सिस्टम, उसमें जो फर्स्ट एंजाइम्स जो होता है मिक्स्ड हमारे फूड में, वो कौन सा एंजाइम है, आइए देखते हैं।
नंबर एक, नंबर ए ऑप्शन बेटा पेप्सिन, नंबर बी ऑप्शन है बेटा सेलुलोज, नंबर सी ऑप्शन बेटा एमिलेज, नंबर डी ऑप्शन है बेटा ट्रेप्सिन। तो बेटा ये ध्यान दीजिएगा, तो सबसे पहला एंजाइम हमारा फूड में जो मिक्स होता है बेटा ना, वो हमारे माउथ में होता है, जिसको सलेवरी ग्लैंड जो है सेक्रेट्स करती है, वह बेटा होता है एमाइलेज। क्या होता है? एमाइलेज। तुम्हारा ऑप्शन सी सही है बेटा, एमाइलेज। ओके बेटा, ये बेटा क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या है? Which of the following is not produce during anaerobic respiration in unicellular fungus. जो बेटा हमारा यूनिसेलुलर फंगस होता है वो कौन सा पदार्थ जो है एनारोबिक रेस्पिरेशन के द्वारा प्रोड्यूस नहीं करता है। ठीक है बेटे, तो ये बेटा C six S five O H है बेटा, एच टू ओ है बेटा, C O two carbon dioxide है बेटा, ए टी पी जो है फूड है बेटा, एडिनो ट्राइफॉस्फेट एनर्जी है। ठीक है बेटे, तो इसमें जो हमारा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है बेटा ना, वो एनारोबिक रेस्पिरेशन के दौर प्रोसेस, प्रोसेस में बेटा वो क्या करता है, एच टू ओ पानी को रिलीज्ड नहीं करता है। ठीक है बेटे, प्रोड्यूस नहीं करता है। Option B is a right answer. Okay बेटा, क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। One of the organism can live without oxygen of air, this organism is. कह रहा बेटा कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो विदाउट लिव हो, जिंदा रहता है विदाउट ऑक्सीजन एंड एयर, वह कौन सा ऑर्गेनिज्म है? आइए देखते हैं बेटा, option A amoeba, option B yak, option C yeast, option D leech. तो बेटा इसमें अमीबा को भी चाहिए ऑक्सीजन, याक को भी चाहिए और लीच को भी चाहिए, बट ईस्ट ऐसा हमारा ऑर्गेनिज्म है जिसको ऑक्सीजन या एयर की आवश्यकता, नो नीड फॉर, आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए बेटा ऑप्शन सी अपना क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा। ओके बेटा, ये बेटा क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 क्या है? During respiration the exchange of gases takes place. जो बेटा रेस्पिरेशन के प्रोसेस के टाइम पर जो हमारी गैस एक्सचेंज होती है बेटा ना, वो किस प्लेस पर होती है? ठीक है बेटा, ब्रोंकी में, एल्वाइल में, ब्रोंक्योल्स में और ट्रेसिया में। तो बेटा आइए देखते हैं, हमारा जो वी ऑप्शन है, वी ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन है, जिसमें अल्वेली में, एल्वियोलाई में होता है हमारा ऑक्सीजन का एक्सचेंज। ठीक है बेटे, option B is a right answer. Okay बेटा, ये बेटा क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है? क्वेश्चन नंबर 14 है बेटा अपना कि which, which of the following is known as energy currency of cell in biology. हमारा जो बायोलॉजी में है किसको हम एनर्जी ऑफ करेंसी के रूप में जानते हैं? DTP, option B PDP, option C ATP, option D DTT. ठीक है बेटा, नहीं, option C is a right answer, ATP, जो कि बेटा हमारे ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में होता है, जो एनर्जी के रूप में स्टोर होता है, इसे कहते हैं एडिनो ट्राइफॉस्फेट, इसलिए option C is a right answer. ठीक है बेटे, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 क्या है? The two organisms which breathe only through their moist skin. ठीक है बेटा, कुछ हमारे दो ऑर्गेनिज्म कौन से हैं जो ब्रेथ करते हैं बेटा through by the moist skin. ठीक है, मोस्ट स्किन। तो आइए देखते हैं बेटा ऑप्शन क्या है। A fish and frog, D B आपका फ्रॉग एंड अर्थवॉर्म, सी आपका बेटा leech and earthworm, D option fish and earthworm. तो बेटा हमारा जो लीच है ऑप्शन सी राइट आंसर है कि बेटा ये जो लीच और अर्थवॉर्म है बेटा ना, ये जो है ब्रेथ करते हैं थ्रो किसके द्वारा, मोस्ट स्किन के द्वारा करते हैं। ठीक है बेटे, तो इसलिए अपना option C is right answer होगा। ओके बेटा, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 क्या है। One of the following does not have a nucleus, this is one. बेटा इसमें से कौन सा ऐसा जिसके पास न्यूक्लियस नहीं होता है, दे हैव नो न्यूक्लियस। उसमें से क्या बेटा, red blood cell, white blood cell, guard blood cell, epidermal cell. तो बेटा हमारी जो रेड ब्लड सेल होती है ना बेटा, रेड ब्लड सेल में हमारी क्या होती है, न्यूक्लियस नहीं होती है। ठीक है बेटे, तो आइए option A is a right answer, क्योंकि रेड ब्लड सेल में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। ओके बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। क्वेश्चन 17 क्या है, the components of blood which makes chemical chemically known as antibiotics. बेटा हमारे ब्लड का कौन सा ऐसा कंपोनेंट्स है जो एंटीबायोटिक बॉडीज का कार्य करता है? तो प्लेटलेट्स, अब option A platelets, option B white blood cell, option C red blood cell, option D plasma. तो बेटा व्हाइट ब्लड सेल जो है ना, जो हमारे जर्म से, जो हमारे बॉडी के अंदर, बॉडी के बाहर से अगर कोई एंटी वो जर्म्स या बैक्टीरिया इंटर करते हैं तो उनसे फाइट करता है। तो इसलिए बेटा W B, W B C जो है, वाइट ब्लड सेल जो है, हमारा ब्लड का कंपोनेंट है जो एंटीबॉडी के रूप में कार्य करता है। ओके बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, ये blood vessel which carries blood back to the heart. हमारी कौन सी ब्लड वेजल है बेटा जो हमारे ब्लड को बैक करती है टू द हार्ट तक। ठीक है बेटा, artery, vein, ventricle, artery, vein, ventricle, आपका डी प्लेटलेट्स। ठीक है बेटा, क्या कह रहा है, blood vessels carries blood back to the heart, heart तक। तो बेटा कौन सा आर्टरी, वेन्स है बेटा ऑप्शन। तो बेटा हमारा जो आर्टरी और वेंट्रिकल प्लेटलेट्स नहीं बेटा, वी ऑप्शन राइट है जो वेन्स है, जो कि ब्लड वेजल से हमारे ब्लड को बैक करती है कहाँ तक, हार्ट तक ले जाती है। ठीक है बेटे, option B is right answer जो कि वेन्स है।
ओके बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है? Blood is pumped from the heart to the entire body of the blood. कह रहा कि हमारा किस, कौन है जो ब्लड को पंप करता है हार्ट से लेकर इंटायर बॉडी, पूरी बॉडी, ठीक है बेटा। वो क्या है? लंग्स है option A, lung B option ventricles है, ऑप्शन सी जो बेटा आर्टरिया है, ऑप्शन, ऑप्शन डी जो है बेटा वो नर्व्स है, ठीक है, नर्व्स है बेटा। तो आइए देखते हैं इसमें हमारा ऑप्शन कौन सा सही है बेटा। तो क्या है? Blood pumped heart to entire body, बेटा वो कौन सा होता है? वेंट्रिकल्स होते हैं बेटा, ventricles. Option B is a right answer, ठीक है बेटा। तो वेंट्रिकल्स जो होते हैं वो ब्लड से लेकर के पंप करके हार्ट से वो हमारे बॉडी के सभी पार्ट तक पहुंचाते हैं, ठीक है बेटे। ओके बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या है? The blood leaving the tissues becomes richer in. जो बेटा हमारे टिश्यू से ब्लड लीव होता है बेटा, वह किस, किस उसमें क्या इस मात्रा की ज़्यादा होती है, किसकी ज़्यादा मात्रा होती है? Number A option carbon dioxide, number B option water, number C option haemoglobin, number D option oxygen. बेटा जब हमारा ब्लड बाहर निकलता है ना हमारे ब्लड से, तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होती है। तो ऑप्शन ए इज अ बेटा राइट आंसर, ठीक है बेटे, कार्बन डाइऑक्साइड। ओके बेटा, क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। ट्वेंटी नंबर 21 क्वेश्चन क्या है बेटा? Which veins, which veins bring clean blood to the lungs into the heart. बेटा कौन सी वेन्स है जो हमारे ब्लड लंग से ब्लड लेकर हार्ट तक पहुंचाती है? तो बेटा पहला आंसर है बेटा, पहला ऑप्शन है renal veins, number B option बेटा पल्मोनरी वेन, सी ऑप्शन बेटा वेना कावा, नंबर डी ऑप्शन बेटा हेपेटिक वेन्स। बेटा इसमें जो पल्मोनरी वेन है बेटा ना, पल्मोनरी वेन जो है वह कार्य करती है हमारे ब्लड, क्लीन ब्लड को लेकर वह लंग से वो हार्ट तक पहुंचाती है, ठीक है बेटे। तो ऑप्शन जो है B is a right answer, pulmonary veins. Okay बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। 22 क्या कहता है? The phloem tissue in plant is responsible for the transportation of. जो फ्लोएम टिश्यू बेटा ना प्लांट में, इसका कार्य क्या है, क्या ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है बेटा। तो बेटा जो फ्लोएम टिश्यू होता है ना बेटा, वो जब पत्तियों में जो भोजन बना होता है प्लांट्स के लीफ में, जो हमारे फूड होता है उसी को ट्रांसपोर्ट करता है। तो आइए देखते हैं बेटा, ऑप्शन ए वाटर नहीं, option B water and minerals नहीं बेटा, option C sugar, yes sugar जो है बेटा वो फूड के रूप में होता है हमारे प्लांट्स में, तो option C is the right option. जो फ्लोएम होता है बेटा ना, वो शुगर को सभी पार्ट्स तक इन क्या करता है, कैरी करता है, ट्रांसपोर्ट करता है। ओके बेटे, ये बेटा क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं। Question number 23, which of the following has three chambers of heart. Three chambers बेटा, आइए इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, थ्री चैम्बर्स ऑफ हार्ट। तो इसमें बेटा लिजार्ड ही होता है ना, लिजार्ड, जैसे ऑप्शन पिगन है, फिश है और लायन है। तो बेटा इसमें lizard option B is the right answer. Lizard ही ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके बेटा हार्ट में थ्री चैम्बर्स होते हैं। ठीक है बेटे, ओके बेटा। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। 24 क्वेश्चन क्या है बेटा, the excretory unit in human excretory system. जो हमारा यूनिट जो है एक्सक्रेटरी सिस्टम का जो क्या है बेटा, एक्सक्रेटरी यूनिट है जो ह्यूमन एक्सक्रेटरी सिस्टम का। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 बेटा, excretory unit of human excretory system is called. बेटा एक्सक्रेटरी यूनिट, एक्सक्रेटरी सिस्टम क्या होता है बेटा, न्यूफ्रॉन, न्यूरॉन, न्यूफ-, न्यूफ्राइडिया और किडनी है। नहीं बेटा, इसमें जो होता है ना रिस्पिरेटरी सिस्टम का मेन रोल जो अदा करता है हमारे एक्सक्रेटरी यूनिट में बेटा वो है ये ऑप्शन न्यूफ्रॉन, न्यूफ्रॉन। ठीक है बेटे, न्यूफ्रॉन जो है मेन रोल प्ले करता है एक्सक्रेटरी यूनिट का जो एक्सक्रेटरी सिस्टम में। ओके बेटा, आइए बेटा 25 क्वेश्चन देखते हैं। 25 क्वेश्चन क्या कहता है कि in autotrophs water is transported through. बेटा ऑटोट्रॉफ्स में जो वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होता है किसके द्वारा होता है, बाय which. तो आइए बेटा देखते हैं। Option A root hair, option B phloem, option C stomata, option, option D xylem. तो बेटा आप ध्यान दीजिए रूट हेयर तो हो ही नहीं सकता, बी फ्लोएम ये बेटा क्या करता है, ये फूड को ट्रांसपोर्ट करता है। स्टोमेटा बेटा ये अपना फोटोसिंथेसिस में कार्य करता है। लेकिन बेटा xylem, xylem option D is the right answer बेटा। ये हमारे प्लांट में वाटर के, ओ सॉरी, ये वाटर के ट्रांसपोर्टर, ट्रांसपोर्टेशन का कार्य करता है। ठीक है बेटे, वाटर के ट्रांसपोर्टेशन काम कौन करता है, option D is a xylem. Okay बेटा, आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। 26 क्वेश्चन क्या कहता है, the inner lining of stomata is protected by one of the following harm from hydrochloric acid. तो बेटा हमारे स्टमक में ना जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स है बेटा एक हाइड्रोक्लोरिक एसिड को क्या करता है, सेक्रेट्स करता है, और ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड बेटा जो होता है स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। ठीक है बेटे, और ये हमारे स्टमक के इनर लाइनिंग को क्या करता है, हार्ट पहुं-, हा-, क्या हार्म पहुंचाता है। तो इससे प्रोटेक्ट करने, हमारे स्टमक के इनर लाइनिंग को प्रोटेक्ट कौन करता है उसे हमें बताना बेटा। ठीक है, तो आइए देखते हैं। ऑप्शन ए पेप्सिन, पेप्सिन बेटा जो कि प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, ऑप्शन राइट नहीं है।
सेलिवा बेटा ये भी ऑप्शन राइट नहीं है, वी भी ऑप्शन राइट नहीं है, ठीक है बेटा। तो हमें आप जो म्यूकस है बेटा, option B is a right answer, mucus. Mucus जो है बेटा, म्यूकस ये जो होता है कि हमारे स्टमच के इनर लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है, किससे बेटा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, ओके बेटा। और ये म्यूकस जो होता है बेटा ना, इसको सेक्रेट्स कौन करता है, सलाइवरी ग्लैंड सेक्रेट्स करता है, ठीक है बेटे, हमारे स्टमच में, ओके बेटा। आइए बेटा क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। 26 क्या है, the inner lining of stomach is protected by one of the following from hydrochloric acid. तो बेटा हमारे स्टमच में एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक पाया जाता है जो कि बहुत स्ट्रांग होता है, और ये हमारे स्टमक के इनर लेयर को क्या हार्म पहुंचाता है। इससे प्रोटेक्ट कौन करता है बेटा, तो वो बेटा हमारा म्यूकस होता है, जिसको हमारा जो है गैस्ट्रिक ग्लैंड एक जूस सेक्रेट करता है, जो जूस का नाम है क्या है, म्यूकस। म्यूकस ये बेटी ये ऑप्शन बी म्यूकस जो है, यह जो है हमारे हाइड्रोक्लोरिक से हमारे स्टमच के इनर लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है, इसलिए बेटा option B is a right answer, mucus. Okay बेटा, नंबर 26 देखते हैं। कौन 26 क्या कहता है, the breakdown of pyruvate, pyruvate to give carbon dioxide water and energy take place. जो हमारा जब ब्रेकडाउन ऑफ पायरुवेट करता है ना, तो give carbon dioxide water energy take place कहाँ पर होता है बेटा, ये सब ये सारे प्रोसेस हमारे होते हैं किस पर, साइटोप्लाज्मा में, माइट्रो, यस बेटा माइटोकॉन्ड्रिया में। जो हमारा पायरुवेट होता है बेटा ना, ये जब क्रिया करता है, प्रोसेस करता है तो क्या देता है, carbon dioxide water and energy takes place किस स्थान पर होता है बेटा, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तो option B is a right answer. Okay बेटा। बेटा क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं। 28 क्या कहता है बेटा, which of the following substance are removed from blood into the kidney, in the kidney, kidney में कौन सा वो सब्सटेंस है बेटा जो रिमूव्ड होता है फ्रॉम ब्लड से, ठीक है बेटा। तो what option A water, option B urea, option C sodium, option D ammonia. तो बेटा option B is the right answer. जो हमारे किडनी से ब्लड में, ब्लड से किडनी में जो हमारा जो ट्रांसफर होता है, रिमूव्ड होता है ना सब्सटेंस बेटा, वो यूरिया होता है, ठीक है बेटा, यूरिया। सो इसलिए option B is the right answer. Okay बेटा, क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 क्या है बेटा, which of the following enzymes need acidic medium to be active. करा इसमें बेटा कौन सा एंजाइम है जो यह कह-, शर्त रखता है कि हम वो हम अपने भोजन को एसिडिक करिए तभी हम एक्टिव होंगे, ठीक है बेटा, तब वो क्या करता है, भोजन को डाइजेस्ट करता है। नंबर ए बेटा ट्रिप्सिन, नंबर बी बेटा पेप्सिन, नंबर सी बेटा लिपेस, नॉन ऑफ this. तो बेटा जो हमारा ट्रिप्सिन होता है बेटा ना, ये नहीं है बेटा। ऑप्शन बी बेटा जो हमारा पेप्सिन है, ठीक है बेटा, ऑप्शन बी जो है पेप्सिन है बेटा। पेप्सिन क्योंकि स्टमच में इसे गैस्ट्रिक ग्लैंड क्या करता है बेटा, सेक्रेट्स करता है, और पेप्सिन जो है यह शर्त रखता है कि हम भोजन जो एसिडिक होगा तभी वह प्रोटीन को ब्रेक डाउन करेगा, ठीक है बेटा, एमिनो एसिड में, ठीक है बेटे। तो इसलिए जो है हमारा पेप्सिन जो है ये जो है क्या करता है, आवश्यकता होती है इसके फूड को एसिडिक करके, एसिडिक मीडियम जो कि वो एक्टिव होकर हमारे प्रोटीन को एमिनो एसिड में कन्वर्ट करता है। अब ये पाया कहाँ जाता है बेटा, स्टमक में होता है, ठीक है बेटा। और इसको सेक्रेट्स कौन करता है, हमारा गैस्ट्रिक ग्लैंड सेक्रेट्स करता है। ओके बेटा, तो option B is a right answer. आइए बेटा अपना लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन थर्टी क्या है बेटा, what prevent back flow of blood inside the heart during contraction. बेटा हम कह रहा है कि what prevent back flow of blood, back flow को कौन प्रोटेक्ट करता है इनसाइड our heart, heart के अंदर ड्यूरिंग कंट्रैक्शन, जब हम ह-, हवा कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है, एक्सहेल करते हैं, ठीक है। थिन वॉल ऑप्शन है बेटा, thin walls of atria, valves in a heart और thick muscular walls of ventricle, all of the above. नहीं बेटा, इसमें जो है ऑप्शन बी जो है बेटा राइट आंसर है। जो बल्ब्स होते हैं ना हार्ट के अंदर, जो बल्ब्स होते हैं वो हमारे किसको blood flow, back flow of blood के द्वारा जब होता है ना तो हमारे हार्ट को क्या करते हैं वो प्रोटेक्ट करते हैं। क्या करते हैं बेटा, प्रिवेंट करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है बेटे। Option B is a right answer. क्या है, valves in heart.
I hope बेटा आप सबको क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। आशा करता हूँ आप सबको क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। सभी को thanks, सभी को राम राम।